दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है chamatkari totke में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि हर मुसीबत से बचाता है गायत्री मंत्र। इससे जल्दी ही मिलते हैं शुभ फल। आइए जानते हैं इससे जुड़ी ये जानकारी। दोस्तों, ग्रंथों में गायत्री मंत्र का विशेष महत्व है। इसके जाप से हर समस्या का समाधान होता है। धर्मशास्त्रों के अनुसार ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को गायत्री जयंती मनाई जाती है। देवी गायत्री को वेदों की माता भी कहा जाता है। गायत्री मंत्र को सबसे जल्दी शुभ फल देने वाला माना गया है। विधि विधान से इसका जाप किया जाए तो हर मुसीबत दूर हो जाती है। तो आइए जानते हैं गायत्री मंत्र और उसका अर्थ। गायत्री मंत्र इस प्रकार है। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। अब आपको बताते हैं इसका अर्थ। उस प्राण स्वरूप दुख नाशक, सुख स्वरूप, श्रेष्ठ तेजस्वी पापनाशक देव स्वरूप परमात्मा को हम अंतरात्मा में धारण करें। वो ईश्वर हमारी बुद्धि को सन्मार्ग पर प्रेरित करे। गायत्री मंत्र का जाप करते समय इन बातों का ध्यान जरूर रखें। गायत्री मंत्र जाप एकाग्रता पूर्वक करना चाहिए। गायत्री मंत्र जाप के लिए सुबह का समय श्रेष्ठ होता है, किंतु इसे आप शाम के समय भी कर सकते हैं। चटाई या फिर आसन बिछाएं और मंत्र जाप के लिए तुलसी या चंदन की माला का उपयोग करें। ब्रह्म मुहूर्त में यानी कि सुबह होने के लगभग दो घंटे पहले पूर्व दिशा की तरफ मुंह करके गायत्री मंत्र का जाप करें। शाम के समय सूर्यास्त के घंटे भर के अंदर जाप पूरा करें। शाम को पश्चिम दिशा में मुख रखें। इस मंत्र का मानसिक जाप किसी भी समय किया जा सकता है। गायत्री मंत्र जाप करने वाले का खान पान शुद्ध होना चाहिए। जिन लोगों का सात्विक खान पान नहीं है वो भी गायत्री मंत्र कर सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस मंत्र के असर से ऐसा व्यक्ति भी शुद्ध और सद्गुणी बन जाता है। तो दोस्तों, ये तो था गायत्री मंत्र करने का तरीका। अब आपको बताते हैं इसके फायदे के बारे में। गायत्री मंत्र को सभी प्रकार के सुख देने वाला माना गया है। इस मंत्र का विधि विधान से जाप किया जाए तो धन, संतान, पारिवारिक सुख, सभी तरह की चीजें आपको मिल जाती हैं। जो व्यक्ति गायत्री मंत्र का जाप करता है उसे कोई नेगेटिव एनर्जी इफेक्ट नहीं कर सकती। अगर स्टूडेंट्स इस मंत्र का जाप करें तो उनका बौद्धिक स्तर तेजी से बढ़ने लगता है। लंबे समय से अगर कोई बीमारी बनी हुई है तो इस मंत्र के जाप से फायदा हो सकता है। मंत्र जाप स्वयं न कर पाए तो किसी पंडित से भी करवा सकते हैं। नौकरी या बिजनेस में परेशानी आ रही हो तो शुक्रवार को पीले वस्त्र पहनकर गायत्री मंत्र का जाप करने से समस्या दूर हो जाती है। तो दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। देखते रहें chamatkari totke.